Hey guys, welcome back. तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ Medu Vada की एक बहुत ही इजी रेसिपी जिसे आप घर पर बड़ी आसानी से बना सकते हैं। Vada बनाने के लिए सबसे पहले मैंने ली है Urad dal, जिसे मैंने अच्छे से धोकर साफ कर लिया है। इसे अच्छे से धोने के बाद अब हम इसमें साफ पानी डाल के इसे सोक करेंगे कम से कम तीन से चार घंटे। करीब चार घंटों के बाद देखिए हमारी दाल फूलकर करीब डबल हो गई है। अब हम इसे छान के इसका सारा पानी अलग कर लेंगे या फिर फेंक देंगे। अब हम लेंगे हरी मिर्चें। ये हरी मिर्चें बिल्कुल भी तीखी नहीं है, इसलिए मैंने आठ से दस हरी मिर्चों का यूज़ करा है। आप चाहें तो हरी मिर्चों की क्वांटिटी कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब हम इन सभी चीज़ों को एक मिक्सर ग्राइंडर में डालेंगे। कड़ी पत्ता, हरी मिर्चें और अदरक। इसी के साथ अब हम डालेंगे इसमें हमारी सोक करी हुई दाल, जिसे मैंने दो बैचेस में पीसा है। अब हम इसमें डालेंगे नमक स्वाद अनुसार और hing. इसे पीसते वक्त हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसे एक थिक बैटर में तैयार करेंगे। ध्यान रखें कि अगर आपका बैटर पतला हो जाए तो आपको Wada बनाने में काफ़ी दिक्कत आएगी, तो इसमें थोड़ा थोड़ा करके ही पानी डालें। ये देखिए आपके बैटर की कंसिस्टेंसी कुछ ऐसी होनी चाहिए। मैंने दोनों बैचेस में दाल पीस ली है और उसे मिक्स कर लिया है। अब हम इसे करीब दस मिनटों के लिए अच्छे से फेंटेंगे। तब तक हम कढ़ाई में तेल गरम कर लेंगे। इसके साथ ही हमें चाहिए एक बोल में साफ पानी। अब हम इस पानी को अपने हाथ में लगाएंगे और थोड़ा सा बैटर लेके इसको थोड़ा थोड़ा पानी लगा के इसको शेप करेंगे। अब हम थोड़ा सा उंगली में पानी लगा के इसमें एक बीच में होल करेंगे। देखिए, पानी की मदद से हमारा बैटर हाथ में बिल्कुल भी नहीं चिपका और आप इसे आसानी से तेल में स्लिप कर सकते हैं। इसी तरीके से अब हम बाकी के Wada भी बना लेंगे। same size ke Vada बनाने के लिए आपको हर बार same size का बैटर लेना पड़ेगा। तेल में डालते वक्त आपको थोड़ा केयरफुल रहना पड़ेगा। इसी तरीके से हम बाकी के Wada भी तैयार करके फ्राई करेंगे। बिल्कुल सावधानी से आप इन्हें तेल में डालिए। गोल्डन होने तक हम इन्हें दोनों साइड से फ्राई करेंगे। आपके Wada एकदम तैयार है, अंदर से एकदम नरम और बाहर से एकदम क्रिस्प। और इसको आप Coconut chutney या फिर Peanut Chutney, Sambhar, Rasam किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं।